एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास सिर्फ Mail ID न होने की वजह से वो आज करोड़पति है। यह बात आपको हैरान कर देगी, मगर यह बात बिल्कुल सच है। हुआ यूं कि एक गांव का लड़का बड़े से शहर में नौकरी के तलाश में चला जाता है। कुछ दिन बीतने पर उसे पता लगता है कि एक बड़ी सी कंपनी है जहां एक ऑफिस बॉय की जरूरत है। वो वहां जैसे ही पहुंचता है, वहां के एचआर उससे ऑफिस की क्लीनिंग करवाता है। वो देखता है कि ये लड़का इस काम के लायक है या नहीं, लेकिन उसमें वो लड़का उस काम के लिए परफेक्ट होता है। तो एचआर उससे कहता है कि ये नौकरी तो तुम्हें मिल जाएगी, एक काम करो, तुम अपना Mail ID मुझे दो, मैं तुम्हें जॉब लेटर ऑफर करता हूँ। तो लड़का कहता है कि मेरे पास तो Mail ID नहीं है। वो एचआर उससे कहता है कि जिसके पास इस डिजिटल वर्ल्ड में Mail ID ही नहीं है, वो एग्जिस्ट ही नहीं करता, उसे मैं नौकरी कैसे दूं? तुम जा सकते हो, तुम्हें नौकरी नहीं दे सकता। यह बात सुनकर वो लड़का निराश हो जाता है, लेकिन सरवाइव तो करना ही था, क्योंकि वो लड़का गांव से इतनी दूर आया था। उसके जेब में सौ रुपये थे। उसने देखा उसके सामने एक सुपरमार्केट था। उसने वहां से सौ रुपए का टमाटर लिया और गली गली घूमकर बेचने लगा। उससे उसे सौ रुपए का प्रॉफिट हुआ। उस टाइम उस लड़के के दिमाग में ये आया कि यहाँ के लोग इतना बिजी हैं कि वो अपनी दिनचर्या का सामान भी मार्केट से नहीं ला सकते। वो समझ गया कि यहाँ पैसा कमाना आसान है और वो यह काम डेली करने लगा। धीरे धीरे करके वो एक दो लड़के भी रख लिए। ऐसे करके बिजनेस बढ़ते चला गया। उसने एक ट्रक खरीदा जिससे वो गांव-गांव जाकर सब्जियां ले आता और वह शहर में बेचता था। ऐसे करते करते वो एक दो साल में करोड़पति बन गया। एक बार क्या हुआ कि कोई पॉलिसी करने वाला या कोई पॉलिसी बेचने वाला उसके घर आया। वो बोला कि सर आप अपना Mail ID दीजिए, मैं आपकी पॉलिसी को कंफर्म करवाता हूँ कंपनी से। तो वो बंदा फिर से वही बोलता है कि मेरे पास तो Mail ID नहीं है। तो वो पॉलिसी वाला इस बंदे को कहता है कि इस डिजिटल वर्ल्ड में आपका Mail ID होता तो आपका बिजनेस अब तक कहाँ के कहाँ होता। तब वो बंदा हंसकर जवाब देता है। वो कहता है कि अगर मेरे पास Mail ID होता ना तो आज मैं किसी बड़ी सी कंपनी में ऑफिस बॉय की नौकरी कर रहा होता। इससे हमें यही सीख मिलती है कि हमें किसी भी तरह के कुछ खोने का एहसास नहीं करना चाहिए। हमें अपने आप में यह देखना चाहिए कि हम किसी चीज को किस तरह उपयोग करें और अपने काबिल बनाएं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।